नमस्कार, Pradeep Kaushik, motivational trainer and speaker, आप सब लोगों का आपके अपने प्यारे चैनल Ek Safar mere saath में दिल से स्वागत करता हूं। आज आप सब लोग ऐसा वीडियो देखेंगे जो आपका लाइफ चेंजिंग मोमेंट हो सकता है, इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक देखना, स्किप नहीं करोगे और शेयर जरूर करना, क्योंकि ये मैसेज सबको पहुंचना चाहिए। मैसेज क्या है कि कभी भी किसी को प्लीज करने में मत लगो कि वो रूठ गया उसको मनाना है। जिसके अंदर ये भावना होती है सभी को प्लीज करने की, वो कभी ऊंचे मुकाम पर नहीं पहुंच सकता। जो उसका अपना मुकाम है, जो उसकी उन्नति है, उस पर नहीं पहुंच सकता। वो इसी में लगा रहेगा कि यार वो नाराज़ हो गया। मान लिया आप कोई कार्य कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं और कोई आता है और आप उसका साथ नहीं देते हैं तो वो नाराज़ हो जाता है, तो आप अपनी पढ़ाई छोड़कर उसके साथ चल देते हैं, तो आपकी पढ़ाई डिस्टर्ब हुई कि नहीं हुई? थोड़ी देर की बुराई लीजिए, कोई प्लीज होता है न होए। जब आप मकाम हासिल कर लोगे, ऊंची सफलता प्राप्त कर लोगे, तो वही जो रूठे हैं आपके पास आ जाएंगे। इसलिए इस फेज को ऐसे ना गुजारो। जो प्लीज होता है वेल एंड गुड, नहीं होता है तो न होने दो। ये दुनिया ऐसी ही है। मैं अभी आपको उदाहरण दूंगा, उसको आप सुनकर अचंभित हो जाओगे कि वास्तव में आप किसी के लिए मर भी जाओगे ना तो वो ये कहेगा कि इसकी मौत तो आ रही होगी। तो इसलिए आपका फ़र्ज है इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें और शेयर करें मैक्सिमम। चलिए शुरू करते हैं। मैं इसकी शुरुआत एक कहानी से करना चाहता हूं जिससे आप समझें कि यस, ये दुनिया है क्या, यहाँ के जो लोग बागों के अंदर क्या भरा हुआ है। उनको केवल क्रिटिसिज्म करना है, चाहे आप कुछ भी करें, अच्छा करें बुरा करें, उनको क्रिटिसिज्म करना है बस। उनको उसमें खामियां निकालनी है, गलती निकालनी है। यही इस दुनिया का दस्तूर है। चलिए, एक बार किसी गांव में एक प्रजापति परिवार रहता था। उनके यहाँ पर एक गधा नहीं था जिसकी उनको कमी खलती थी, क्योंकि वो काम करते थे तो काम में बोझा ढोने के लिए एक गधे की ज़रूरत थी। तो वो मेले में गए, गांव में मेला लगा हुआ था किसी दूसरे गांव में, गांव से दूर। तो वो अपने बेटे को लेकर, पंद्रह सोलह साल का लड़का था उनका, उनको लेकर वो उस मेले में गए और वहाँ से वो गधा लेकर आ रहे थे। तो जब वो गधा लेकर आ रहे थे, तीनों गधा और वे दोनों, तो तीन हो गए। तो उनको देखकर कुछ राहगीर बोलते हैं, देखो यार कितने पागल बंदे हैं, गधा होता है सवारी के लिए और ये पैदल चल रहे हैं, पागल हैं ये, इन्हें इस पर बैठकर जाना चाहिए। तो वो सुनकर गधे पर बैठ गए।
तो जैसे ही थोड़ा आगे चले तो कुछ राहगीर और मिले। वो कहते हैं उन्हें देखकर कि देखो यार, कितने बेशर्म लोग हैं, इतनी गर्मी में इस बेजुबान जानवर पर बैठे हुए हैं, ये बोल नहीं सकता, इसलिए देखो इसकी क्या हालत बना रखी है, इस पर अत्याचार कर रहे हैं, इतनी गर्मी है इसके ऊपर सवारी कर रहे हैं, ये बेजुबान जानवर कुछ नहीं बोलता तो इस पर बैठे हुए हैं। वो दोनों बहुत दुखी हुए और फिर उतर गए। अब बोले पिताजी अब क्या किया जाए? वो बोलता है बेटा इस बार आप बैठो। तो उसने अपने बेटे को बिठा दिया। कुछ दूर चलने पर फिर कुछ राहगीर मिले और बोले देखो कितना बेशरम ये बेटा है, अपने बाप को पैदल चला रखा है, खुद इस पर बैठा है, ऐसे बेटे से तो बेटा ना हो वही अच्छा है। इतनी बड़ी बात बोल दी। वो फिर बहुत दुखी हुए और फिर वो बेटा उतर गया। वो बोला पिताजी अब आप बैठिए। तो पिताजी बैठ गए। फिर थोड़ी दूर और चले होंगे, फिर कोई दूसरा गांव आया, वहाँ के राहगीर बोले देखो यार आजकल तो कलयुग आ गया है, घोर कलयुग आ गया है, ये बाप देखो इसको बेटे की परवाह नहीं है, ये नन्हा सा बेटा है, इसको पैदल चल रहा है और खुद बैठा हुआ है, ये बेचारा नन्हा सा इसका बेटा, इसकी उम्र है कि इस पर बैठे और ये नीचे चले। अब वो क्या करे, वो उतर गया। अब बोले पिताजी अब क्या किया जाए? उन्होंने कहा अब ऐसा कर, इसके दोनों पैर उठा, कंधे पर रख और मैं उठा रहा हूँ पीछे से। तो उन्होंने गधे को उठा लिया दोनों ने और अपने घर आ गए। जैसे ही घर आने आए तो सब बोले कितने पागल हैं, गधे को उठा रखा है जबकि इन्हें गधे पर बैठना चाहिए। तो अब देखिए उन्होंने जो काम किया उसका उन्हें कोई अच्छा आंसर या कमेंट्स नहीं मिला, सब में उन्हें कसूरवार ठहराया गया। तो ये है दुनिया का असली रूप जो मैंने आज आपको दिखाया। आप कोई भी कितना भी अच्छा कार्य कीजिए, आपको नेगेटिव थिंग्स ही मिलेंगी मैक्सिमम। मैं इतनी अच्छी वीडियो बनाता हूँ, आज भी मैं वीडियो बना रहा हूँ, इसको कोई नहीं देखेगा, क्योंकि अब आप समझ जाइए, मैं इतनी वीडियो बनाता हूँ उसमें ऐसे बच्चे हैं दो तीन, तो उनको नेगेटिव बोलना ही बोलना है। तो ये दुनिया है और इस दुनिया को छोड़िए। क्या मैंने, मुझ पे इतने नेगेटिव कमेंट्स आते हैं, क्या मैंने वीडियो बनाना छोड़ा? नहीं। तो इसलिए आप सब लोग अगर आपको उन्नति चाहिए तो ये प्लीज़ करना छोड़ दीजिए किसी को भी।
ठीक है? क्योंकि ये दुनिया ऐसी है कि अगर आप उनके लिए अपनी जान भी न्यौछावर कर दोगे तो बोलोगे कि नहीं, इसकी खुद ही आई हुई है। तो ये दुनिया है, इस दुनिया से बच के रहो, प्लीज़ करना छोड़ दीजिए। जिस दिन आपने प्लीज़ करना छोड़ दोगे तो आप एक सीढ़ी ऊपर चले गए उन्नति की। तो उन्नति का जो सबसे बड़ा बाधक है वो है प्लीज़ करना, तो इसको छोड़ दीजिए। जिस दिन आपने छोड़ दिया उस दिन आपकी पर्सनालिटी में चार चांद लग जाएंगे। चलिए कल फिर किसी और अच्छे टॉपिक के साथ आऊँगा, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।